नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jharkhand vidhansabha घेराव के दौरान उपद्रव में बीजेपी सांसद समेत 28 के खिलाफ एफआईआर। जी हां, jharkhand vidhansabha घेराव के दौरान हुए उपद्रव के मामले में पुलिस अब एक्शन मोड में आ गई है। रांची पुलिस ने उपद्रव के मामले में रांची के सांसद संजय सेठ, मेयर आशा लकड़ा सहित 28 नामजद और 1000 से ज़्यादा अज्ञात लोगों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की है। सीओ की ओर से दर्ज प्राथमिकी में आरोप लगाया गया है कि विधानसभा का घेराव करने जा रही उग्र भीड़ ने जगन्नाथपुर चौक स्थित बैरिकेडिंग के समीप जैप के हवलदार मंगल उरांव का हथियार छीनने का भी प्रयास किया। आरोप के मुताबिक अन्य पुलिसकर्मियों के मौके पर पहुंच जाने के कारण भीड़ पुलिसकर्मी से हथियार छीनने में सफल नहीं हुई, लेकिन उसे क्षतिग्रस्त कर दिया। पुलिस के मुताबिक उग्र भीड़ को जब विधानसभा जाने से रोका गया तो उसने हटिया के एएसपी विनीत कुमार, डीएसपी यशोधरा समेत कई पुलिसकर्मियों के साथ धक्का मुक्की तथा मारपीट की। इस घटना में कई पुलिसकर्मियों को गंभीर चोट भी लगी है। सभी घायल पुलिसकर्मियों का उपचार नज़दीकी अस्पताल में कराया गया। JPSC assistant engineer appointment, high court ने माना आरक्षण देना सरकार का अधिकार, एकल पीठ का आदेश निरस्त। जी हां, झारखंड हाईकोर्ट ने सहायक अभियंता परीक्षा देने वाले अभ्यर्थियों को बड़ी राहत दी है। हाईकोर्ट के जस्टिस आर मुखोपाध्याय और जस्टिस राजेश शंकर दयाल की अदालत ने एकल पीठ के आदेश को निरस्त कर दिया है। कोर्ट ने जेपीएससी को कहा कि वह नियुक्ति प्रक्रिया को जारी रखे। एकल पीठ ने आर्थिक रूप से गरीब सवर्णों को नियुक्ति में 10% आरक्षण देने को यह कहते हुए निरस्त कर दिया था कि सरकार आरक्षण का नियम लागू होने के बाद रिक्त पदों को ऐसा कर सकती है, जबकि सरकार ने इस कानून के लागू होने के पहले के रिक्त पदों पर आरक्षण दिया था। इसके बाद राज्य सरकार और जेपीएससी ने इस आदेश के खिलाफ खंडपीठ में अपील दाखिल की थी। गुमला सीजेएम की कार्यशैली से झारखंड हाईकोर्ट नाराज, कहा सीजेएम जैसी न काबिलियत और न ही अनुभव। जी हां, झारखंड हाईकोर्ट ने शुक्रवार को गणेश लोहरा की जमानत पर सुनवाई करते हुए गुमला की मुख्य न्यायिक दंडाधिकारी सीजेएम कुसुम कुमारी की कार्यशैली पर नाराजगी जाहिर की है। अदालत ने उन्हें अपनी जिम्मेवारी और कर्तव्य का सही तरीके से निर्वहन करने का निर्देश दिया है। जस्टिस ए के चौधरी की अदालत ने अपने आदेश में कहा कि सीजेएम कुसुम कुमारी के पास गबन का मामला लंबित है, इस मामले की त्वरित सुनवाई की जरूरत है। हाईकोर्ट के सामने जो रिकॉर्ड पेश किए गए हैं उसमें प्रतीत होता है कि इस मामले में अभी तक आरोप गठन की प्रक्रिया भी पूरी नहीं हुई है। ऐसा प्रतीत होता है कि सीजेएम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही है, मामले में आरोप गठन करने में देर कर रही है और अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने से बच रही है। इससे लगता है कि न उनमें काबिलियत है और, और न अनुभव और न ही दक्षता है, जैसा कि एक सीजेएम के लिए होना चाहिए। झारखंड में कक्षा एक से आठ तक स्कूल खोलने की तैयारी, अभिभावक बोले बिना वैक्सीन नहीं भेजेंगे बच्चे। जी हां, झारखंड में कक्षा एक से आठ तक विद्यालय खोलने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। इसके लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के द्वारा प्रस्ताव तैयार करके आपदा विभाग को भेजा गया है। बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण राज्य में प्राथमिक और मध्य विद्यालय 17 मार्च 2020 से ही बंद है।
ऐसे में अगर आपदा विभाग प्रस्ताव को मान लेता है तो स्कूल खोलने का रास्ता साफ हो जाएगा। मगर इस बीच अभिभावकों की चिंता काफ़ी बढ़ गई है। अभिभावकों को कहना है कि शुरू से बताया जा रहा है कि कोरोना संक्रमण की तीसरी लहर में सबसे ज़्यादा खतरा बच्चों को ही है। ऐसे में बच्चों को बिना वैक्सीन लगाए स्कूल भेजना खतरे से खाली नहीं होगा। सीएम हेमंत सोरेन से मिले अल्पसंख्यक स्कूलों के प्रतिनिधिमंडल, बोले समस्या जल्द होगी दूर। जी हां, झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से गुमला विधायक भूषण तिर्की के नेतृत्व में झारखंड अल्पसंख्यक माध्यमिक विद्यालयों के शिक्षक प्रतिनिधियों ने मुलाकात किया। इस दौरान अल्पसंख्यक प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालयों की समस्याओं से अवगत कराया गया तथा स्कूलों की समस्याओं के निराकरण का आग्रह किया गया। प्रतिनिधियों ने मुख्यमंत्री से इन विद्यालयों के लिए नियुक्ति एवं सेवा शर्त नियमावली 2021 को जल्द लागू करने की दिशा में कदम उठाने का आग्रह किया। बता दें कि प्रतिनिधियों की बात सुनने के बाद सीएम हेमंत सोरेन ने कहा कि अल्पसंख्यक स्कूलों की जो भी समस्या है उसका समाधान किया जाएगा, सरकार इसके लिए गंभीर है। राज्य में किसी भी व्यक्ति को भूखा नहीं रहने दिया जाएगा, मंत्री रामेश्वर उरांव। जी हां, लोहरदगा जिले के कैरो प्रखंड मुख्यालय स्थित उच्च विद्यालय सभागार में शुक्रवार को झारखंड के खाद्य आपूर्ति व वित्त मंत्री सह लोहरदगा विधायक डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने धोती, साड़ी व लुंगी वितरण कार्यक्रम में भाग लिया। सबसे पहले मंत्री सहित अन्य अतिथियों को महिलाओं द्वारा पारंपरिक ढंग से स्वागत किया गया तथा मौके पर मंत्री ने कहा कि सरकार गरीबों के लिए कई कल्याणकारी योजनाएं चला रही है। राज्य में किसी भी व्यक्ति को भूखा नहीं रहने दिया जाएगा। कोरोना के कारण विकास कार्य अवरुद्ध हो गया था, लेकिन जब सरकार काम कर रही है तो विपक्ष को दर्द हो रहा है। लातेहार जिले में 10 दिनों में दो हाथियों की मौत का हाईकोर्ट ने लिया स्वतः संज्ञान। जी हां, लातेहार जिले में पिछले 10 दिनों में दो हाथियों की मौत पर झारखंड हाईकोर्ट ने शुक्रवार को स्वतः संज्ञान लिया। अदालत ने इस मामले में राज्य सरकार से जवाब मांगा है। शुक्रवार को सुनवाई के दौरान chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने मीडिया में हाथियों की मौत की खबर पर स्वतः संज्ञान लेते हुए पर्यावरण सचिव और हेड ऑफ फॉरेस्ट को अदालत में उपस्थित होने का आदेश दिया है। कोर्ट ने सरकार से बताने के लिए कहा है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्या कोई बीमारी फैल रही है या नियमित पेट्रोलिंग नहीं हो रही है, क्या जंगल में मरे हुए जानवरों के मांस खाने वाले जानवरों की कमी हो गई है, यदि ऐसा है तो यह बहुत गंभीर मामला है। दोनों अधिकारियों को 16 सितंबर को ऑनलाइन अदालत में हाजिर होकर जवाब देना है। रांची रेलवे स्टेशन से पाँच किलो गांजा बरामद। जी हां, गुप्त सूचना के आधार पर रेलवे सुरक्षा बल की क्राइम प्रिवेंशन एवं डिटेक्शन टीम ने शुक्रवार को छापेमारी अभियान चलाया। इस दौरान सूचना के आधार पर आरपीएफ के एएसआई रविशंकर के अलावा सुनील कुमार यादव, विनय कुमार, अशोक कुमार, धीरज कुमार, सलीम सिद्दीकी और हेमंत कुमार ने संबलपुर जम्मू तवी स्पेशल ट्रेन के रांची स्टेशन में छापेमारी व तलाशी अभियान चलाया। इस दौरान दो व्यक्ति पीठू बैग के साथ रांची स्टेशन में उतरे। उनकी जब तलाशी ली गई तो पाँच किलो गांजा बरामद किया गया। इस संबंध में आरपीएफ ने कोई दस्तावेज आदि की मांग की, परंतु आरोपी कोई भी दस्तावेज उपलब्ध नहीं करवा पाए। इसके अलावा गवाहों की उपस्थिति में गांजा व सामानों को आरपीएफ ने जब्त किया और जीआरपी को आगे की कार्रवाई के लिए सौंप दिया। बता दें कि गिरफ्तार आरोपियों में श्रवण कुमार सिंह, कुंदन कुमार पासवान शामिल थे, जो मूल रूप से बिहार पूर्णिया के रहने वाले थे।
विधानसभा में नमाज कक्ष का विवाद दूर करेगी विस कमेटी। जी हां, विधानसभा में कमरा आवंटन करने के मामले में गतिरोध दूर किया गया है। बता दें कि पूरे मानसून सत्र में विपक्ष भाजपा ने इसे मुद्दा बनाया था, इस कारण सदन की कार्रवाई बाधित रही। इसलिए स्पीकर रविंद्रनाथ महतो ने इस मामले के लिए विधानसभा की कमेटी बना दी है। बता दें कि कमेटी में झामुमो के वरिष्ठ विधायक स्टीफन मरांडी संयोजक बनाए गए हैं। स्पीकर ने कमेटी को पैंतालीस दिनों के अंदर अपनी रिपोर्ट देने का निर्देश दिया है। निजी क्षेत्रों में पचहत्तर परसेंट आरक्षण का कानून बना, लाभ के लिए लड़नी होगी लंबी लड़ाई, सीएम हेमंत सोरेन। जी हां, झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र हो हंगामे के बीच समाप्त हो चुका है। सीएम हेमंत सोरेन ने सदन में कहा कि सरकार ने युवाओं को रोजगार दिलाने को लेकर निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों को पचहत्तर परसेंट आरक्षण देने का कानून लाया है। इसे विधानसभा की मंजूरी मिल गई है। इसके बावजूद यहाँ के लोगों को इतनी आसानी से लाभ नहीं मिलेगा, लंबी लड़ाई लड़नी पड़ेगी। साथ ही मुख्यमंत्री ने कहा कि अभी नियुक्ति वर्ष चल रहा है, सरकार के जहन में है कि कैसे यहाँ के स्थानीय लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार दिया जाए। राज्य में गुरुवार को कुल 27 नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इनमें से 18 रांची के हैं। इसके अलावा धनबाद में चार, देवघर में तीन और जमशेदपुर में दो केस मिले हैं। शेष 20 जिलों में एक भी केस नहीं मिला है। बता दें कि 12 मरीज स्वस्थ हुए हैं। राज्य में एक्टिव केस की संख्या घटकर एक सौ चौवन पर पहुंच गई है। अब तक राज्य में एक करोड़ अड़तीस लाख चौरानवे हज़ार तीन सौ इक्यासी सैंपल लिए गए हैं। इसमें एक करोड़ अड़तीस लाख छियासठ हज़ार एक सौ बासठ सैंपल की जांच हुई है। अभी बैकलॉग अट्ठाईस हज़ार दो सौ उनसठ है। अब तक राज्य में पाँच हज़ार एक सौ तैंतीस संक्रमितों की मौत हो चुकी है।